आप दर्श करके आप दर्श कर लिए आप जाज कीजे उसके बाद जो समझ से जाज करके जाज करने के बाद आप की और से संदेश जाना चाहिए कि आप बायस जो रही है मैं आपको अभी एक वीजियो दिखाने जा रही हूँ ये वीजियो आपको बताएगी कि माइनौरिटीज के लिए इनसाफ के माइने इस मुल्क में क्या हो चले हैं आप माइनौरिटीज के गतलियाम की कॉल दीजिए उनके फिलाफ हत्यार उठाने की बात करिए दिन रात यही करिए तीन दिन तक धर्मसंसद जो है वहरी द्वार में चलती रही उसके बाद राइपुर में ये धर्मसंसद होती है 36 करके और उसके बाद जब लोगों के खिलाफ एफ आई आर दर्ज होती है तो कोई गिरफतारी नहीं की जाती है खुले तोर पर इसी तरह से लोग घुमते रहते हैं फिर ये लोग बाकाइदा तोर पर एक और मीटिंग करते हैं मीटिंग में ये कहते हैं कि ऐसी धर्मसंसदे जो है वो पूरे मुल्क में की जाएंगी जो हमने वहाँ पर फ्रंड लिया है उसको पूरे देश तर पहुँचाया जाएगा तो आगे आने वाले दिनों में आपको इस तरह के और धर्मसंसदे जो है वो देखने के लिए मिल सकती हैं और इन लोगों के हौसले किस तरह से बुलंद हैं इन लोगों को कोई किसी तरह से पानून का पुलीस का कोई डर क्यों नहीं है और किस तरह से इन लोगों को सकता का संड्रक्शन प्राप्त है ये जो अभी वीडियो में आपको दिखाने जा रही हूँ ये आपको बताएगी इस वीडियो में लगते हुए ठाहा के उस इंसाफ के उपर ठाहा के लग रहे हैं जिसके उमीद आप लगाए बैठे हैं इस वीडियो में लगते ठाहा के दरसल उस कानून विवस्था और उस पुलिस प्रशासन पर लग रहे हैं जिन से आप किसी तरहा की इंसाफ की उमीद जो है वो लगाए बैठे हैं आपको अगर ये लग रहा है कि आपको इंसाफ मिलेगा क्योंकि आपके खतल की कॉल दी जा रही है आपके त्योहारों को टागिट किया जा रहा है आपके जो अबादत है उसको टागिट किया जा रहा है आपको अलग अलग जगाहों पर सिर्फ आपके मजभब के नाम पर आपको लिंच किया जा रहा है आप ये वीडियो देखिए और फिर इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि इनसाफ के मायने अब क्या हो चले हैं आरा हारा हारा फारा बातों को मिस इंटर्न बेच करके समाज बर्ज़ करनी है प्रिशाष्णिक अधिकारी हैं और आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब तो आपने देखा ये वीडियो में जो लोग मौजूद हैं यही वो तमाम लोग हैं जिन्होंने धर्मसंसद में नरसनहार की कॉल दी थी जिन्होंने हत्यार उठाने की बात कई ती जिन्होंने कहा था कि सौ आपको अगर सैनिक मिल जाए तो किस तरह से बीस लाफ लोगों को म मारा जा सकता है ये वही लोग हैं सामने एक पुलिस अफसर को ये एक एक फाय यार की एक शिकायत की जो है वो और एंज के खिलाफ एक अग्याट कुछ मुलानाओं के खिलाब ये F.I.R. दर्च करें और कह रहे हैं कि हम आपसे निश्पक्षता की उम्मीद करते हैं और फिर उसके बाद वहाँ पर खड़ा यती नंसिंगर नंसिंगर रंसरस्वती जो है वो ये कहता है कि निश्पक्षता क्यों हमारा लड़का है हमारी बात जो है वो करेगा और उसके बाद एक जोड़ से ठाहा का वहाँ पर लगता है अब आप ये देखिए कि ये देश जो है इन साथ सालों में कहां आकर खड़ा है जिन लोगों को सलाफों के पीछे होना चाहिए था जिन लोगों के उपर दरहसल रासू का जिन लोगों के उपर दरहसल सेडिशन के चार्जिस होने चाहिए थे क्योंकि ये अपने ही देश के नागरिकों के के खतले आम की बात कर रहे हैं अपने ही देश की जो माइनॉर्टीज हैं उनके खिलाफ हत्यार उठाने की बात कर रहे हैं खुले मंच से और वो लोग देखिए किस तरह से बहादुरी से वहाँ पर खड़े रहते हैं क्यों उन्हें उमीद ही नहीं बलकि उनके यकीन है कि उनके खिलाफ कोई कारवाई नहीं की जाएगी खाना पूर्ती के लिए एफायार दर्ज होगी लेकिन कोई गिरफतारी नहीं की जाएगी और हो सकता है कि बहुत अगर कुछ देखने को मिले तो हो सकता है किसी एकात की कोई गिरफतारी हो जाएगा चन्द दिनों के बाद उनको छोड़ भी दिया जाएगा लेकिन आप बाया जा रहा है दिन रात उन्हें कुछला जा रहा है एक और वीडियो मैं आपको दिखाने जा रहे हो और इस ये वीडियो अगर आप इनसानी इनसान हैं अगर आप में एक जिन्दा धड़कता दिल है अगर आप इनसानियत पर अभी भी यकीन रखते हैं आप भाईचार की मासूमियत देख कर कि किस तरह से वो बेचारा लाचार ब्यारों मददगार वहां पर खड़ा है और किस तरह से एक एक शक्स जो है सिर्फ इसलिए कि वो नमाज वहां अदा करना चाहरा था किस तरह से उसको यह महसूस करा रहा है कि यह मुल्क जितना मेरा है उतना तुम्ह ना, ना, कोई इदर कुछ नी, गर पे जाके करो जो भी करना है, अब बज़ा हो जाएगा, ना, ना, कुछ नी, हम लोग क्या जाने, इदर नमज बूपर नहीं चलेगा, सामने भी नहीं, सब लोग इदर बगाई काप सामने चाओ कि आपका टाम खराब होगा, शचा गर जाक करो जो भी करना है, कोई ने चलेगा, बोला न आपको, इदर कुछ नी चलेगा, जो भी है, घर पे जाके करो, इदर कुछ नी चलेगा, आपको, हमको थोड़ी पता, यह पब्लीक एरिया है, यह पब्लीक एरिया है, तो फिर भी क्या हुआ, इदर हमारा घर है, इदर नहीं अजय को हम शिते ही जो उसंद सीमत हसा हूं अपने नसे गार नियुक्त दों पुछा में शुक्त याना मांगागी से मूझ होना है अठीक है अभी क्या है आपको इधर नहीं पढ़ने का नमाज जो आपने देखा ये शफ्स जो की ठेली चला कर अपने अपने घर का जो है वो पेट पालता है नमाज का वक्त हुआ उसने कैसे पहले इजासत मांगी नमाज पढ़ने की और उसके बा वो शख्स अब आप ये देखे कितना बेचारा लाचार वो इसमें नजर आ रहा है और कैसे वो फिर अपना अपना जो है वो पिनी जो है जो गोरी है जिस वो नमाज पर निजा रहा था उसको लपेट कर और महां से चला जाता है जी हां हमारा देश जो है वो अब इसी स्थ किती में आकर खड़ा हो गया है और इन लोगों को लगाता जो नफरत पहला रहे है इन लोगों को लगाता शे मिल रही है क्रिसमस नहीं मनाने देंगे नमाज नहीं अदा करने देंगे लगाता नफरत इसी तरह से पहलाएंगे अगर खुले मंचूं से अगर एक देश का भी वहाँ पर इसी तरह से भवे मंदर जो है बनाया जाएगा अगर इस तरह की बाते खुले मंचों से की जाएंगी इस तरह से देश के सबसे बड़े राजो का मुख्य मंतरी अगर इस तरह की बाते कहेगा उप मुख्य मंतरी अगर कहेगा कि अब मतुरा की बारी है और इस किसी तरहा का कोई डर है क्योंकि उन्हें पता है कि उन्हें राजनेतिक संरक्षन जो है वो प्राप्त है अगर राजनेतिक संरक्षन ना हो तो इन लोगों की इतनी हिम्मत ही ना हो और हर रोज नए कीरतिमान गड़ रहे हैं लोग और हर रोज देश जो है देश के वो लोग जो अभी भी सेक्ला सम्विधान उसमें यकीन रखते हैं. जो अनेकता में एकता के लिए जो हमारा देश जाना जाता है उसमें यकीन रखते हैं. वो लोग सवाल पूछ रहे हैं कि आकर और कितनी गिरावट देखने के लिए मिलेगी? आज का कारिकरम कैसा लगा मुझे जूरूर बताएगा आज के कारिकरम में बस इतना ही आप मुझे ट्विटर, इंस्टरग्राम और फेस्बूक पर फॉलो कर सकते हैं चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें और जादा से जादा लोगों तर प्रोग्राम को पहुंचाएं नमस्कारादा